Audio Jungle.
क्या आपको पोलियो है? हम कंप्यूटर और इलिजारो तकनीक से पोलियो पेशेंट का इलाज करते हैं और उन्हें बेहतर से चलने में सक्षम करते हैं। हमें कॉल करें और अपॉइंटमेंट लेकर एक बार जरूर दिखाएं। आप अपनी जिंदगी बदल सकते हैं। भोला हॉस्पिटल।
नमस्कार, राम राम। मेरा नाम योगेश लोखंडे है। मैं पुणे महाराष्ट्र से आया रहने वाला हूँ। मुझे साढ़े तीन साल का था तभी मुझे पोलियो हुआ था, तो मैं एक पोलियो पेशेंट पेशेंट हूँ। अभी आज मेरा 51 ईयर एज है। जब भी मुझे साढ़े तीन साल का था पोलियो हुआ, तभी मैं चल फिर भी नहीं सकता और उठ भी बैठ भी नहीं सकता था। तभी मेरे माता पिता ने बहुत सारे इलाज करवाए, तो उसमें से मैं चलने लगा अच्छी तरह से, उठ बैठ भी चल सका, लेकिन पैर से लंगड़ाता ही था और एक पैर मेरा राइट लेग जो है वो छोटा भी हुआ। तो अभी जब भी मैं चलने फिरने लगा तो मैं तभी तो बहुत चलता था। शुरू में तो जोश रहता है जवानी का, तो बहुत बहुत चल फिर चला, पहाड़ों पे भी चढ़ा। अभी लास्ट ईयर तक मेरा लास्ट ईयर का मैंने एवरेज देखा मेरे आईफोन के इसमें हेल्थ में, तो 1.8 किलोमीटर पर डेली मैं चला हूँ। तो लेकिन क्या हो गया कि ये चलने से फिर मेरा साइटिका हुआ, मेरे एक पैर पे ही लोड आने लगा। तो एक पैर पे लोड आने की वजह से मुझे एक पैर में वो साइटिका हुआ। तो साइटिका हुआ होने के बाद मैं इलाज के लिए डॉक्टर के पास गया। डॉक्टर ने इलाज करवाया, मैं दस दिन वहाँ नेचुरोपैथी सेंटर में भी रहा। तो फिर उन्होंने मुझे एडवाइस किया कि आप चलना बंद करो। तो तब से मेरा चलना बंद हुआ। लेकिन मेरी ख्वाहिश थी कि मुझे तो नर्मदा परिक्रमा करनी है। नर्मदा परिक्रमा में तो बहुत चलना पड़ता है, रोज़ का तीस एक किलोमीटर चलना पड़ता है। लेकिन तभी मुझे मेरे गुरुदेव सदगुरु साधु बाबा ने संकेत दिए। वैसे तो उन्होंने मुझे पाँच छः साल पहले ही संकेत दिए थे कि तुम ये पोलियो का ऑपरेशन करवाओ करके, लेकिन तभी कुछ बात हुई कि मैं कर नहीं पाया, नहीं ये पाया। तो अभी ये योग आया कि मैं ऑपरेशन करवा पाया। तो फिर ठीक मैंने सोचने लगा, लगा, लगा कि ऑपरेशन कहाँ करवाना। तो मैंने ऐसे वहाँ हमारे यहाँ पूना में तो मैंने चार पांच हॉस्पिटल में गया, तो वो सब बोलते थे कि तुमको क्या ज़रूरत है, क्या करेंगे ऑपरेशन करके, थोड़ा फर्क बहुत कैलिपर वगैरह लगाओ, ऐसा ही जीवन अभी बिताओ, कितना रह गया, ऐसा सबने बोला। लेकिन मैं भी जिद्दी था, मैं तो माना नहीं। फिर मैंने वेबसाइट पे सर्च करना शुरू किया कि पोलियो का ऑपरेशन कहाँ होता है। तभी मुझे ये भोला हॉस्पिटल का साइट मिला। भोला हॉस्पिटल का साइट मिलने के बाद मैंने पूरा साइट देखा, पूरे यूट्यूब के वीडियो भी देखे। तो फिर मुझे आ, ये हो गया, कॉन्फिडेंस आया कि यार मेरा भी यहाँ ऑपरेशन हो सकता है और सक्सेस हो सकता है। तो मैंने दिसंबर में ही कॉल किया था हॉस्पिटल में। तभी मैंने डॉक्टर साहब से अपॉइंटमेंट ली। अपॉइंटमेंट लेने के बाद मैं आठ माह जनवरी को हॉस्पिटल में आके मैं पूरा चेकअप करवा के गया। तभी डॉक्टर साहब ने भी मुझे बोला, सुरेश भोला सर ने मुझे पूरा बताया कि तुम्हारा कैसा ऑपरेशन होगा, क्या होगा, उसके फ़ायदे क्या है, नुकसान क्या है, वो सब बताए। तो उसके बाद मैं फिर आठ मार्च को यहाँ आके एडमिट हो गया और तेरह मार्च को मैंने अपना ऑपरेशन करवाया। ऑपरेशन से पहले मेरा दोनों पैर पे वज़न भी सही नहीं आ रहा था, तो ऑपरेशन के बाद लेकिन मेरे अभी दोनों पैरों पे वज़न सही आ रहा है। ऑपरेशन से पहले मेरा पोस्चर भी नहीं सही, सही नहीं था, तो अभी पोस्चर भी सही हो रहा है। फिर आ, मेरा आ, थोड़ा सा क्या हो रहा था कि ये पैर में भी प्रॉब्लम था, तो ऑपरेशन से पहले ये जो नी है, मैं लेट पीठ के बल जब लेटता था तो नी भी मेरा ऐसा खड़ा रहता, उठा रहता था, तो वो ऐसा बेड पे टच नहीं होता था और मेरे कमर में भी गैप रहती थी। तो ऑपरेशन के बाद ये प्रॉब्लम भी सब खत्म हो गए गए। तो इतने सारे फ़ायदे हो गए। मेरा स्टैमिना भी बढ़ गया, अभी चलने का मेरा स्टैमिना, मैं यहाँ में दो घंटे दो ढाई घंटे अभी चल रहा हूँ मैं, ये भी इलिजारो लगा के, तो इतना स्टैमिना बोले तो बहुत स्टैमिना आ गया मुझे। तो इतने सारे फ़ायदे हुए। और एक बताने की बात यह है कि जब भी मैंने तेरह मार्च को मेरा ऑपरेशन हुआ, दूसरे ही दिन मैं वॉकर के सहारे खड़ा हो गया। दूसरे ही दिन मैं चलने लगा चलने लगा। फिर मैं दो तीन दिनों के बाद फिजियोथेरेपिस्ट के यहाँ बेसमेंट में आ गया, फिजियोथेरेपी जहाँ होती है हॉस्पिटल में। तो यहाँ फिजियोथेरेपिस्ट ने हमसे एक्सरसाइज करवाए, तो हमें वॉकर में चलते चलते फिर उन्होंने स्टिक पे लाया, स्टिक पे लाते लाते उन्होंने बिना सहारे चलना भी सिखाया। तो मैं ये फिजियोथेरेपिस्ट का भी बहुत आभारी हूँ कि उन्होंने इतना मेहनत की हमारे ऊपर, और सबको मैं धन, दिल से धन्यवाद देता हूँ। और मेरे सदगुरु साधु बाबा जिन्होंने मुझे ये ऑपरेशन कराने के लिए हिम्मत दी, ताकत दी, और उन्होंने जो मार्गदर्शन किया और उनके मार्गदर्शन से भोला सर ने मेरा ऑपरेशन किया, तो उनका मैं दिल से बहुत बहुत धन्यवाद अदा करता हूँ। साथ में ही सुरेश भोला सर का भी मैं बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ, उन्होंने तो मेरा लाइफ ही चेंज कर दिया है। धन्यवाद, thank you Bhola sir.
Thank you very much. Operation से पहले आप कितनी देर खड़े रह सकते थे बिना सपोर्ट के?
अभी ऑपरेशन के पहले मैंने ऐसा कभी ये नहीं किया, लेकिन आ, आ, खड़ा रहना तो बंद ही हो गया था।
आज की डेट में आप कितनी देर एक टाइम पे खड़े हो रह सकते हैं?
अभी तो मैंने चल तो रहा हूँ मैं दो ढाई घंटे खड़ा होने के।
दो ढाई घंटे चल रहे हैं, खड़े हो रहे हैं। जो आप उम्मीद लेके आए थे यहाँ पे, आपके गुरुदेव की कृपा से उतनी पूरी हुई या उससे कुछ ज्यादा हुआ मिला?
उससे ज़्यादा ही हुआ है और मुझे भरोसा है कि एक साल बाद ये इलिजारो उतरेगा। थोड़ा सा मेरा अभी तीन महीने तो मैं वॉकर पे चलूँगा, तो उसके बाद जो मेरा एक मही-, एक साल में जो डेवलपमेंट होगी वो अच्छी होगी और मेरे, जो मेरे और मेरे घर वालों ने भी सोचा नहीं रहेगा उससे भी ज़्यादा मुझे फ़ायदा मिलेगा।
सोच से परे की बात है।
सोच से परे।